अगर रोज़ रोज़ रोटी सब्जी खा करके बोर हो गए हैं तो इस हेल्दी नाश्ते को बनाकर ज़रूर TRY कीजिएगा। बस इसे हम घर में रखे हुए चीज़ों से बना करके तैयार करेंगे। बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, सभी को यह नाश्ता बहुत पसंद आता है और सबसे अच्छी बात यह है कि नाश्ता बहुत ज़्यादा हेल्दी बन करके तैयार होता है। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को छोटा सा लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी हम शुरू करते हैं। नाश्ता बनाने से पहले बनाएंगे इसके साथ सर्व करने वाली बहुत ही तीखी और चटपटी सी चटनी, जिसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। सबसे पहले मिक्सिंग बाउल रखेंगे गैस पे या फिर आप कढ़ाई रख लें। इसमें डाल दें आधा कप पानी, इसी के साथ डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक और मैं यहाँ डाल रही हूँ 2 फ्रेश टमाटर। टमाटर आप लाल लाल इस्तेमाल करें और पका हुआ टमाटर इस्तेमाल करें। टमाटर को धो करके छील करके इतने छोटे छोटे पीसेस में काट ले। इसी के साथ डालेंगे 2 प्याज, इस तरीके से मोटे मोटे पीसेस में काटते हुए। इसी के साथ डाल देंगे 4 से 5 लहसुन की कलियाँ। इसी के साथ डालूंगी 1 चम्मच फ्रेश नारियल। अगर आपके पास नारियल नहीं है तो आप नारियल को स्किप कर दें, अगर नारियल है तो ज़रूर डालिएगा, चटनी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। एक बार इन्हें अच्छे तरीके से हम मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद इसे ढक देंगे। ढक करके गैस का फ्लेम लो करके इन्हें 10 मिनट के लिए हम पका लेंगे। गैस का फ्लेम एकदम लो रखें और लो फ्लेम पे इन्हें 10 मिनट के लिए हम अच्छे तरीके से पकाएंगे। देखिए 10 मिनट हो चुका है, गैस को मैं बंद कर दी हूँ। अब देखिए टमाटर और जो प्याज है एकदम अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं, यानी कि अच्छे तरीके से गल गए हैं। एक बार इन्हें हम मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद अब इसे थोड़ी देर के लिए आप पंखे के हवा में छोड़ दें, यानी कि 5 से 7 मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे तरीके से ठंडा हो जाए। प्याज और टमाटर अच्छे तरीके से ठंडा हो चुके हैं। अब इसे निकाल लेंगे हम मिक्सर के छोटे वाले जार में, जिसमें हम चटनी बना करके तैयार करते हैं। चटनी को तीखा बनाने के लिए डाल रही हूँ 1 चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, अपने हिसाब से तीखा कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसी के साथ डालेंगे 1 छोटा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च। इसी के साथ डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर। आप कच्चे जीरा का पाउडर इस्तेमाल ना करें, जीरा को भून करके इस्तेमाल करें। इसी के साथ चटनी को चटपटा बनाने के लिए मैं डाल रही हूँ गुड़। गुड़ को छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके 2 चम्मच इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो गुड़ का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बिना पानी डाले हुए सभी चीज़ों को हम अच्छे तरीके से पीस लेंगे। और देखिए चटनी को मैं अच्छे तरीके से पीस ली हूँ। आप इसे एकदम माहीन ना पीसे, छोटे थोड़े से जो टमाटर के चंक्स बच जाते हैं ना, चटनी खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। चटनी बनकर के तैयार हो चुकी है। चलिए चटनी में हम तड़का लगा लेते हैं। तड़का लगाने के लिए तड़का पैन में डालेंगे 2 चम्मच सरसों का तेल। आप जो भी तेल खाना पसंद करते हैं उसे डाल दें। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा आधा छोटा चम्मच डाल देंगे सरसों, आधी छोटी चम्मच डाल देंगे साबुत जीरा। इन्हें अच्छे तरीके से क्रैकल हो जाने देंगे। जैसे ही ये क्रैकल हो जाएंगे 1 चम्मच डाल देंगे चना दाल। इसी के साथ डालेंगे 1 चम्मच उड़द वाली दाल, यानी कि सफ़ेद वाली दाल। सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से तड़क जाने देंगे। आप चाहें तो आप इसमें कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं अगर आपको खाना पसंद है तो। गैस को बंद कर देंगे और तड़का इसमें हम कम से कम 2 से 3 चम्मच डालेंगे। थोड़ा सा तड़का बचा करके रखेंगे, आगे हम तड़का का इस्तेमाल करेंगे। तड़का डालने के बाद इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और देखिए काफ़ी तीखी और चटपटी सी चटनी बन करके तैयार हो चुकी है, जिसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। आप इसे फ्रिज में कम से कम 7 से 8 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। चटनी बन चुकी है। अब बनाते हैं हेल्दी सा नाश्ता, जिसके लिए एक मिक्सिंग बाउल में मैं ले रही हूँ 3/4 कप सूजी।
यानी कि 4 चम्मच हम कम सूजी का इस्तेमाल करेंगे। आप सूजी यहाँ पे बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल करें, बारीक वाली सूजी नहीं है तो मिक्सर के जार में पीस करके सूजी का इस्तेमाल करें। इसी के साथ डाल देंगे आधा कप फ्रेश दही। इसी के साथ नाश्ते को तीखा बनाने के लिए 2 कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। एक प्याज डालेंगे, प्याज को बारीक बारीक काट करके इस्तेमाल करें। इसी के साथ हम डाल देंगे गाजर। गाजर जो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ वो बारीक वाले कद्दूकस से कद्दूकस करके डाल रही हूँ। आप चाहें तो गाजर को मोटे मोटे भी काट करके इस्तेमाल कर सकते हैं। गाजर डालने के बाद अब इस नाश्ते में मैं डालूंगी फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया की जो क्वांटिटी है मैं यहाँ 1/4 कप रखी हूँ। आप चाहें तो हरा धनिया की क्वांटिटी की जगह पर पालक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पालक इस्तेमाल करें या फिर मेथी इस्तेमाल करें, दोनों से नाश्ता बहुत ज़्यादा Testy बनता है। इसी के साथ डालेंगे एक बड़ा आलू, जिनको मैं एकदम महीने वाले ग्रेटर से कद्दूकस करके आलू को 2 से 3 पानी धो करके आलू को सूती के कपड़े में निचोड़ करके इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल करके इस्तेमाल कर रही हूँ। अब सभी चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। मुझे मिक्स करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा था तो बड़े से मिक्सिंग बाउल में मैं इसे निकाल ली हूँ और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। बस इसको मिक्स करते समय मैं 2 चम्मच ही पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ, ज़्यादा पानी का इस्तेमाल हमें नहीं करना है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। इसी के साथ स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे आधा छोटा चम्मच और सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। नमक डालने के बाद सारी सब्जियों में से पानी छूटने लगता है तो आप पानी की क्वांटिटी 2 चम्मच से ज़्यादा बिल्कुल भी ना डालें। इसे मिक्स करने के बाद ढक के छोड़ देंगे 10 मिनट के लिए ताकि सूजी अच्छे तरीके से फूल जाए। अब देखिए 10 मिनट हो चुका है, इसके ढक्कन को हटाएंगे और एक बार सूजी को हम चेक करेंगे। देखिए सूजी जो है पहले से कितना गीला हो चुका है, यानी कि जितनी भी सारी सब्जियां हम इसमें इस्तेमाल किए हुए थे वो सारी सब्जियां सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसी के साथ हम इसमें डालेंगे पानी। पानी मैं यहाँ 1/3 कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। सबसे पहले आधा पानी डालेंगे और इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। एक ही बार में पूरा पानी ना डालें, थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाएंगे और इसको अच्छे तरीके से मिक्स करते जाएंगे। मैं इसमें पूरा 1/3 कप पानी डाल दी हूँ और इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। मैं इस नाश्ते को सूजी से बना रही हूँ। आप चाहें तो आधा कप चावल को 2 घंटे के लिए भिगो करके पीस करके भी इस नाश्ते को आप बना सकते हैं। बैटर हमारा बन करके रेडी हो चुका है। देखिए इतना ही गाढ़ा जो है बैटर बना करके आप तैयार कीजिएगा। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे तड़का, जो हम तड़का बचा करके रखे हुए थे ना, उसे आप डाल दें और डालने के बाद इसको मिक्स कर दें। तड़का डालने से इस नाश्ते का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसमें तड़का आप ज़रूर से डालिएगा। तड़का को मिक्स कर देंगे। इसी के साथ डालेंगे 1 चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो लाल मिर्च को आप स्किप कर दें। इसी के साथ डालेंगे नाश्ता को फुला फुला बनाने के लिए 1/4 चम्मच बेकिंग सोडा। अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो आप यहाँ आधा छोटा चम्मच इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से हम मिक्स कर देंगे। बैटर हमारा बन करके रेडी हो चुका है, इसे साइड में रख देंगे। अब चलिए इसे मैं बनाने के लिए छोटी छोटी सी कटोरी इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे idli मेकर में भी बना सकते हैं या फिर ग्लास में भी बना सकते हैं।
अगर आपके पास इतनी छोटी छोटी कटोरी नहीं है तो इस नाश्ते को आप ग्लास में भी बनाइए, बहुत अच्छे तरीके से बन जाएगा। सबसे पहले कटोरी में हम थोड़ा थोड़ा सा तेल लगा लेंगे ताकि नाश्ता बनने के बाद बहुत आसानी तरीके से कटोरी से बाहर निकल जाए। सारी कटोरी में एक एक करछी हम इसमें बैटर को डालेंगे, यानी कि सूजी वाले बैटर को, और इसको अच्छे तरीके से एक बराबर कर देंगे। एक चम्मच ले ले और इसको अच्छे तरीके से एक लेवल में कर देंगे। सारी कटोरी में आप एक एक करछी बैटर डालें, यानी कि एक बराबर बैटर को डाल करके तैयार करें। नाश्ते हमारे बन करके तैयार हो चुके हैं। अब चलिए इसे हम स्टीम करते हैं। स्टीम करने के लिए कढ़ाई में डालें 2 कप पानी और इसको अच्छे तरीके से उबल जाने देंगे। जैसे ही पानी उबल जाएगा इसके ऊपर रख देंगे नाश्ता वाला थाली। इसे दूसरी थाली से कवर करके गैस का फ्लेम हाई करते हुए नाश्ते को 10 मिनट के लिए हम स्टीम करेंगे। नाश्ते को आप हाई फ्लेम पे ही स्टीम करें ताकि अच्छे तरीके से पानी में उबाल आता रहे और नाश्ता अच्छे तरीके से पक जाए। नाश्ता अच्छे तरीके से स्टीम हो चुका है। इसे टूथपिक या चाकू से चेक करें। अगर टूथपिक या चाकू क्लीन निकले तो समझ जाइए कि नाश्ता अच्छे तरीके से स्टीम हो चुका है। गैस को बंद कर देंगे। अब इसे पंखे के हवा में छोड़ देंगे 5 मिनट के लिए ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। आप इस नाश्ते को गर्मा गर्म ही मत निकालिएगा क्योंकि नाश्ता बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। इसे थोड़ा सा ठंडा करके निकालिएगा तो बिल्कुल भी ये नाश्ता टूटेगा नहीं। और देखिए कितने आसानी तरीके से ये कटोरी से बाहर निकल जा रहा है। सेम उसी तरीके से हम सारे नाश्ते को निकाल करके किसी भी प्लेट में सर्व कर लेंगे। देखिए नाश्ते को मैं सर्व कर ली हूँ इसके साथ बनाई गई चटनी के साथ, जो कि बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगा। तोड़ के दिखा रही हूँ, देखिए बिल्कुल ही मुंह में घुल जाने वाला ये नाश्ता बनता है, एकदम सॉफ्ट बनता है। ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगा। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को छोटा सा लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपने फ्रेंड्स और फैमिली में जरूर शेयर कीजिएगा। कमेंट करके जरूर बताइए कि आज की रेसिपी मेरी कैसी लगी। एक बार ट्राई जरूर कीजिएगा।